जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, तुला राशि के लोगों के लिए धन भाव में लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है और ये लक्ष्मी नारायण योग अगले पंद्रह दिनों तक रहेगा। इसके अलावा और भी कई संयोग है, लेकिन इस लक्ष्मी नारायण योग का जो प्रभाव है वो तुला राशि के जातकों के लिए अगले पंद्रह दिनों में किस किस तरह के बदलाव लेकर आएगा, किस किस तरह के आपको परिवर्तन देखने को मिलेंगे, क्योंकि धन भाव में ऐसे योग का बनना कहीं ना कहीं आपके धन संबंधित दिक्कतों को दूर करने वाला हो सकता है। तो सब कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में विस्तार से, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो देखिए, अभी 11 नवंबर को शुक्र ने राशि परिवर्तन किया। अभी तक शुक्र आपकी लगन में बैठे हुए थे तुला राशि की में। अब यहाँ से वो आपके द्वितीय भाव में प्रवेश कर चुके हैं, जो कि धन का भाव होता है वृश्चिक राशि में। अब 13 नवंबर के दिन बुध भी आपकी राशि से निकलकर आपके द्वितीय भाव में प्रवेश कर जाएंगे 13 नवंबर की शाम को। अब जब भी बुध और शुक्र दोनों ग्रह एक साथ होते हैं तो ये लक्ष्मी नारायण योग बनाते हैं। अब जैसा कि नाम से प्रतीत होता है लक्ष्मी नारायण योग, यानी कि माँ लक्ष्मी और भगवान नारायण का ये योग है और ये योग बड़ा पावरफुल होता है, बहुत ही उत्तम इस योग को कहा जाता है। माँ लक्ष्मी जो है वो सुख समृद्धि देने वाली होती हैं, धन की देवी होती हैं। तो आर्थिक रूप से स्थितियां जो हैं वो बहुत ही ज्यादा उत्तम देखी जा सकती हैं। शुक्र को देखें तो वो आपके राशि के तो स्वामी हैं ही, साथ में ये धन के भी स्वामी हैं, संपत्ति के स्वामी हैं, आनंद के, सौंदर्य के, प्रेम संबंधों का प्रतिनिधित्व भी यही करते हैं। और बुध की देखें तो बुध क्या हैं, बुध हमारे जीवन में जो बुद्धि का संचार करते हैं, हमारे वाणी के कारक ग्रह माने जाते हैं, हमारी शिक्षा के, हमारी संतान के कारक ग्रह माने जाते हैं, या हमारे जीवन में जो गुप्त और जो गहरे राज हैं उनके बारे में भी बुध ही कारक ग्रह हैं। अब ये योग जो बन गया है, ये योग अगले पंद्रह दिन तक रहेगा, क्योंकि बुध का जो परिवर्तन है वो लगभग पंद्रह दिन तक एक राशि में रहते हैं, शुक्र तेईस दिन तक रहते हैं। तो लक्ष्मी नारायण योग द्वितीय भाव में बना है वृश्चिक राशि में, जो आपके धन का भाव है, आपकी वाणी का भाव है, आपके धर्म का भी भाव है। अब इस समय इस योग का बनना वृश्चिक राशि में ये बहुत ही उत्तम है। बुध आपके द्वितीय भाव में प्रवेश कर चुके हैं। अब इस समय देखिए, जब भी वृश्चिक राशि में कोई भी कोई भी ग्रह जब किसी भी एक राशि में प्रवेश करता है तो उसका जो प्रभाव वो अलग तरीके से आपको देखने को मिलता है। अब जैसे बुध जो है वो वृश्चिक राशि में आई है, तो वृश्चिक राशि में यहाँ जाने पर क्या होगा, ये सामान्य तौर पर तो अच्छा रहेगा, लेकिन ये बहुत ही संवेदनशील भी माना जाता है। ये मंगल की राशि है वृश्चिक राशि।
तुला राशि की हम बात कर रहे हैं। तुला राशि के जातकों के लिए बुध का यहाँ आना और लक्ष्मी नारायण योग का बनना आपके धन पर सबसे अधिक प्रभाव डालेगा। साथ में आपके जो आपका जो यात्रा है उस पर सबसे अधिक प्रभाव डालेगा। एक तो आपकी वाणी बहुत अच्छी होगी, आप अपनी वाणी को बहुत ही प्रभावशाली बना पाएंगे। वैसे भी तुला राशि के जातकों का जो वाणी होती है ना, वो बहुत प्रभावशाली होती है। मीठी भाषा जिसको बोलते हैं, मीठी वाणी ये कही जाती है। इस दम, इस समय वाणी बहुत अच्छी होगी, लेकिन कई बार क्या होता है, मंगल की राशि है और मंगल की राशि है तो चीज़ें जो हैं आपके अनुरूप नहीं हो पाती हैं। तो ऐसा भी हो सकता है कि मजाक में आपने किसी को कोई बात की और उससे कोई आहत हो गया। तो बोलते समय बस इतना ध्यान रखना है आपको कि मजाक में आप किसी को ऐसे शब्द का ना प्रयोग कर दें जो उसको दुख दे। तो ऐसी चीज़ों का बस थोड़ा सा ध्यान रखें। बाकी यहाँ ये समय जो है आपके लिए सबसे अच्छी जो चीज़ होगी वो होगी विदेश यात्रा का जाने का प्रबल योग बना रहा है। तुला राशि के वो जातक जो काफ़ी समय से प्रयास कर रहे थे विदेश जाने का, चाहे आप घूमने के पर्पज से कर रहे थे या जॉब प्राप्त करना चाहते थे या आप वहाँ पर बिजनेस करना चाहते थे या आप वहाँ जाकर बसना चाहते थे, तो अभी आपको वीज़ा भी मिल सकता है, वर्क परमिट भी मिल सकता है। बहुत ही प्रबल योग बना हुआ है। इन पंद्रह दिनों के अंतराल में विदेश यात्रा का जबरदस्त योग है, सारी परेशानियां आपकी दूर हो जाएंगी। अब इस समय बाकी अगर देखें तो अवधि जो है वो काफ़ी उत्तम रहेगी उसके आगे की। और अगर करियर में आपको किसी विदेशी संपर्क की मदद से आमदनी में भी बढ़ने के चांसेस ज़्यादा दिखाई दे रहा है। विदेश से यानी आप रहते यहाँ हैं भारत में, लेकिन आप कमाते बाहर से हैं, तो उसमें भी बहुत अच्छे चांसेस दिखाई दे रहे हैं कि आपकी आमदनी बढ़ सकती है। आप धार्मिक गतिविधियों में भी काफ़ी संलग्न रहेंगे परिवार के सदस्यों के साथ। घर परिवार में भी कोई शुभ मांगलिक कार्यक्रम हो सकता है या फिर आप किसी ऐसी ही धार्मिक संस्थान से किसी से जुड़ सकते हैं। आप अपने घर परिवार के सदस्यों के बीच में भाईचारा देखेंगे, अपने एक ऐसी अच्छी बॉन्डिंग देखेंगे हर एक मेंबर के बीच में, जो मजबूत रिश्ता बनाने में मददगार साबित होगी। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो अपने बस अपने जो दांत हैं इन संबंधित चीज़ों का ध्यान आपको रखना होगा, क्योंकि यहाँ सबसे अधिक प्रभाव जो है मुंह से संबंधित कुछ चीज़ें हैं जिनका आपको सावधानी रखनी होगी। और अगर ऐसा कुछ चल रहा है तो आपको ज़्यादा सावधानी रखनी होगी। किसी भी चीज़ को इग्नोर करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। मुंह संबंधित कोई भी परेशानी आपको होती है तो किसी भी चीज़ को इग्नोर ना करें, उसका सही समय पर अगर आप ट्रीटमेंट लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। अब देखिए जो लक्ष्मी नारायण योग है, ये क्या करेगा? बहुत लाभदायक करेगा आपका। कि जिन लोगों का, तुला राशि के जिन भी लोगों का पैसा अटका हुआ था, फंसा हुआ था, वापस नहीं मिल पा रहा था, इस समय ट्राई करें, आपको वो पैसा वापस मिल सकता है। बिजनेस करने वाले जातकों के लिए बहुत अनुकूल समय रहेगा। धन लाभ होने की पूरी संभावनाएं बनी हुई हैं। जीवन में सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। अब क्योंकि देखिए धन भाव में लक्ष्मी नारायण योग है, अब धन भाव में धन की देवी का योग बनना तो धन को बढ़ाने वाला माना ही जाएगा, तो धन लाभ होने की भी संभावनाएं हैं। जीवन में सुख सुविधाओं के वृद्धि के आसार नजर आ रहे हैं। सुख सुविधाएं जैसे लग्जरियस चीजें हो गई जो आपके जीवन में आपकी एक लग्जरी चीजों को दिखाती हैं। अच्छे गैजेट्स हैं आपके पास, अच्छी गाड़ी है आपके पास, आपका खुद का मकान, मकान बदल सकते हैं। तो ऐसी सुख सुविधाओं में वृद्धि होने के चांसेस बहुत अच्छे हैं। अगर आप कहीं निवेश करने के बारे में विचार कर रहे हैं तो भी ये वक्त आपके लिए बहुत अनुकूल होगा। आप निवेश कर सकते हैं, निवेश के द्वारा लाभ आपको अच्छे मिलेंगे। इसके अलावा आपको अचानक से धन लाभ होने के भी आसार बन रहे हैं, क्योंकि अचानक से होने वाली घटनाएं भी यहाँ होंगी। धन के स्रोतों में भी अचानक से बढ़ोतरी हो सकती है। यानी आप जॉब करते हैं, जॉब से आप पैसा कमाते हैं, जॉब से आपको तनख्वाह मिलती है। इसके अलावा भी आपके एक दो स्रोत और बन सकते हैं, एक और जगह ऐसी और आपकी हो सकती है जहां से आपको धन की प्राप्ति हो, चाहे वो छोटे तौर पर ही हो। यानी छोटी छोटी जगह से भी जो आपको पैसा मिलने के जबरदस्त योग बने हुए हैं। तो ये समय धन की ही वृद्धि करने वाला है, धन के ही आपके एक से ज्यादा स्थितियों को बनाने वाला है कि एक से ज्यादा जगह से आप धन की प्राप्ति कर पाएं। और आप खोजेंगे भी ऐसी चीजें जहां से आपको कुछ पॉकेट मनी के तौर पर ऐसी चीजें प्राप्त हो सके। तो बहुत अच्छा समय है आपके लिए ये अगले पंद्रह दिन। इन पंद्रह दिनों का आप पूर्ण रूप से लाभ उठा सकते हैं। और अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है, वैसे होगा तो उसको रोजाना आप पानी दें तुलसी का, और एक तुलसी का पत्ता लें और उसका सेवन प्रतिदिन करना शुरू कर दें, आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।